नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त आपका होस्ट आरके और आप देख रहे हैं RKTRADING। तारीख है दोस्तों 22 अक्टूबर 2020, समय नौ बज के सात मिनट आठ मिनट दो सेकंड हो गए और एक्सपायरी डे है। आपको बता दूं, मैंने पहले पोजीशन दिखा दूं, दो सौ पच्चीस रुपये का बासठ रुपये का लॉस बुक किया है करेंसी में। एक छोटा सा ट्रेड लिया क्योंकि जिस जगह पे करेंसी ओपन है वो अनडिसीजन जगह है, वो कोई डिसीजन वाला जगह ही नहीं है, इसलिए मैंने खुद काट दिया अपना ना जो था। मैं कन, थोड़ा सा कंफ्यूजन में हूँ और करेंसी को लेके आज, क्योंकि कोई डायरेक्शन ये मुझे नहीं दे पा रहा है, मैं कोई डायरेक्शन ढूंढ नहीं पा रहा हूँ इसमें किस तरफ का मूवमेंट होगा इसका। थोड़ा इसका एक्सपायरी भी नज़दीक आ रहा है, 27 तारीख को एक्सपायरी है, 27 को, इसके वजह से तो खैर कोई ट्रेड अभी मेरे पास नहीं है। 10 लॉट बुक किया था उसको दो सौ बासठ के लॉस पे मैंने काट दिया, ठीक है ना। तो इसमें कोई आज मुझे नहीं लग रहा है कि आज कोई जगह बनेगा ट्रेड करने का। अब निफ्टी का आज एक्सपायरी है वीकली, तो हमें ये देखना होगा कि जो स्टॉक्स मैंने दिए हैं, जो स्टॉक्स दिए हैं उसमें क्या मूवमेंट आता है। जैसे कि जो स्टॉक्स है उसका नाम यहाँ पे लिख लेता हूँ, वोल्टास, वोल्टास मैंने दिया है, वोल्टास यहाँ नोट कर लेता हूँ। लाइव सेशन में फिर मुलाकात होगी, ऐसे भी सारे स्टॉक्स मैं पहले नोट कर लेता हूँ। उसके बाद यूपीएल तो रखा ही है, एसीसी भी रख ही लिया है। ऊपर दूसरा स्टॉक्स है भारती एयरटेल। भारती एयरटेल में मूवमेंट दो दिन से कंटिन्यू आ रहा है। SBI life, SBI life, इसके अलावा Tata steel, HCL tech, Grasim, Grasim एक अच्छा मूवमेंट बना सकता है, तो आज थोड़ा सा देखना पड़ेगा। बहुत सारे स्टॉक्स ऐसे हैं पास में, लेकिन सारे आज चूंकि एक्सपायरी है तो मार्केट एक बार तो ट्रैप करने की कोशिश करेगा ज़रूर, तो हम लोग उस ट्रैप से बचने की कोशिश करेंगे, ट्रैप नहीं होना है, वेट करेंगे इसके लिए, है ना। चलिए लाइव सेशन ऑन कर लेता हूँ, फिर लाइव सेशन में मुलाकात होगी। और ये मैं अभी लाइव सेशन को ज़रा सा ऑन कर लूँ तो पता चल जाना है, सारे लोग लाइव सेशन में ज्वाइन हो जाएंगे और देखते हैं। अभी मार्केट हालांकि एक सौ फोर्टी सेवन पॉइंट पे सेटल हुआ है, ओनली 47 पॉइंट पे, तो ये भी इम्पोर्टेंट है। मात्र कल भी उसी तरह का था, कल काफ़ी गैप अप ओपन होकर फिर नीचे आके सेटल किया। चलिए लाइव सेशन ऑन हो रहा है, लोग ज्वाइन हो जाएंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
अल्ट्राटेक सीमेंट और एसबीआई लाइफ खास मूवमेंट नहीं है, इसे आज भी कॉस्ट टू कॉस्ट में ही है, मामला उतना जम नहीं रहा है फिलहाल। और इधर जो है इंडसइंड बैंक वगैरह पे नज़र रखा जा सकता है, कुछ शायद वो कोर्ट का डिसीजन वाला बात है, है ना। इंडसइंड, इंडसइंड बैंक, चलिए देखते हैं कहाँ पे क्या सेटल होता है और क्या डिसीजन बनता है। चलिए, आप लोगों को मेरा साउंड स्क्रीन विजुअल है सब। अपना वीडियो ऑफ कर लीजिए, जिन लोगों ने वीडियो ऑन रखा है अपना, कृपया वीडियो ऑफ कर लीजिए तो बेहतर होगा, है ना, बढ़िया रहेगा। चलिए, साउंड स्क्रीन सब क्लियर है सर? टाइप कर दीजिए यस और नो। ओके सर। हाँ, करेंसी का आज कोई डिसीजन नहीं बनेगा। देखिए करेंसी में आज नो ट्रेड। मैंने दो सौ बासठ रुपये का लॉस बुक किया, खुद काट दिया है मैंने ट्रेड अपना। करेंसी में आज अनडिसीजन है। साउंड रिपीटिंग, तो किसी का माइक ऑन है, जिन लोगों ने माइक ऑन रखा है कृपया ऑफ कर लीजिए, अपने तरफ से म्यूट कर लीजिए सर, उन्हीं का साउंड रिपीट होके आ रहा होगा। तो करेंसी का कोई डिसीजन नहीं बनेगा, ठीक है। लाउड एंड क्लियर है, ओके ठीक है सर। लाउड एंड क्लियर है, अनीश जी को लाउड एंड क्लियर जा रहा है सबको, राजेंद्र जी को नो साउंड है, आप चेक कर लीजिए Rajendra ji, your network issue, आपका नेटवर्क इशू हो सकता है। गोदरेज प्रॉपर्टीज देखिए क्या कहाँ पे gap up gap down open हो रहा है, एक हज़ार सोलह पे हुआ। रिलायंस इंडसइंड ये भी गया, क्या हिसाब है, छः सौ इक्कीस पे सेटल हो रहा है, सिक्स ट्वेंटी वन पर, सिक्स ट्वेंटी वन यहाँ कहीं सेटल हो रहा है। Okay, no trade today USD INR.
यूएसडी आईएनआर में कोई ट्रेड आज ऐसे नहीं है फिलहाल, है ना। छोटा सा रिस्क लेके अगर शॉर्ट करना चाहें तो छोटा सा रिस्क लेके आप इसी पॉइंट पे शॉर्ट कर सकते हैं। छोटा सा रिस्क है, ज़्यादा बड़ा रिस्क नहीं है अगर आप रिस्की ट्रेडर हैं तो, नहीं तो छोड़ दीजिए, अवॉइड कर दीजिए, ठीक है। If you are risky trader, risky trader then short USD INR at CMP, otherwise today no view for USD INR. Clear? <coughs> Clear है? ओके सर। सर यहाँ सेम लगा के रखा है, है ना, हालांकि लगता है आपने पढ़ा नहीं, स्क्रीन नहीं दिख रहा है उदय सर आपको। 73.75 या 76 का एसएल लगा सकते हैं, 73.75। मार्केट ओपन हो गया है ना, मार्केट ओपन हो चुका है, थोड़ा सा वेट कर लीजिए, आज एक्सपायरी है, आज एक्सपायरी है सर। 1625। यूपीएल में एक मूवमेंट 446 के ऊपर बाय करना था, ये 443 हो गया, 453 हो गया, ये तो जबरदस्त, क्या बात है। भारती एयरटेल देख लेता हूँ सर, 420 के ऊपर बाइंग है, 421 के ऊपर बाइंग है, अभी देख लेता हूँ, तुरंत ओपन ही हुआ है, सब देख लेंगे। थोड़ा सा सस्टेन होने दीजिए, उतना हेडेक में नहीं लेना है, आज एक्सपायरी है, इसके वजह से भी थोड़ा सा संभलना है। <clears throat> थोड़ा सा टाइम लगेगा, थोड़ा सा मार्केट सेटल होने दीजिए। इंडसइंड बैंक ACC IndusInd बैंक, बहुत बढ़िया। मॉर्निंग मॉर्निंग सारे लोगों को मॉर्निंग। अच्छा, आप लोग तो प्रॉफिट में होंगे करेंसी में अगर शॉर्ट किया होगा तो। जस्ट डायल, जस्ट डायल तो कल का अब निचोड़ हो गया, तो आज कुछ क्या करेंगे जस्ट डायल को, अब आज का क्या निचोड़ करेंगे जस्ट डायल। कल ने तो इसने तो खुश कर दिया। 550 के नीचे, 552 के नीचे सेल करिएगा अगर बहुत ज़्यादा हो। टाटा केमिकल ठीक है सर, चेक करते हैं सारे। मैं तो अभी रुकूंगा, मैं आज मैं उतना हड़बड़ाता नहीं हूँ, आराम आराम से मिलेगा। आर, आराम वाला ट्रेड ना, इजी वाला तो करेंगे, नहीं मिलेगा तो नहीं करेंगे। 326 के ऊपर टाटा केमिकल बाय बन सकता है, 326 के ऊपर, पर अभी नहीं, 326 के ऊपर अभी नहीं, थोड़ा सा वेट कर लीजिए, 5 मिनट तो रुक जाइए मालिक, है ना, 5 मिनट तो रुकिए। सारे लेबल निकल रहे हैं तो निकलने दिया जाए। आज ही भर ट्रेड नहीं ना करना है, कल भी आना है, परसों फिर मंडे भी आना है ना, तो हम लोग थोड़ा सा वेट कर लेते हैं, क्या दिक्कत है। एसीसी एसीसी अच्छा लग रहा है, क्या बात है। दिलबर मेरे अब तक मुझे इंडसइंड बैंक, इंडसइंड बैंक, मैं इंडसइंड बैंक पे ही नजर रखा हूँ। मॉर्निंग मॉर्निंग सारे लोगों को मॉर्निंग। इंडसइंड बैंक, चलिए देखते हैं। Morning sir, morning morning.
वेट करिए ज़रा, वेट कर लिए। हाँ, पीईएल पे थोड़ा सा आज पिरामल को नज़र रखेंगे और देखते हैं पिरामल क्या करना चाह रहा है। तो पिरामल पे हम लोग 1322 के ऊपर बाय का पोजीशन लगाएंगे। पिरामल पर 1322, 23, 24 ये सब के ऊपर में पिरामल में बाय का ऑर्डर लगा सकते हैं। पिरामल एक ब्रैकेट ऑर्डर लगाऊंगा पिरामल में, ज़्यादा नहीं, 200 क्वांटिटी, 1323, 1322 रुपया पचहत्तर पैसा, 6 का स्टॉप लॉस, 12 का टारगेट या 18 का टारगेट, और इसको बाय ऑर्डर प्लेस कर दिया। एक बाय ऑर्डर प्लेस किया है <clears throat> पिरामल में, ब्रैकेट ऑर्डर, और देखते हैं इसका क्या रिजल्ट आता है। हालांकि स्टॉप लॉस थोड़े बड़े बनते हैं, ऐसा स्टॉक है ये। <clears throat> अच्छा, और जस्ट डायल, आप लोग जस्ट डायल के बारे में पूछ रहे थे, मैंने कहा था 550 के नीचे, 52 के नीचे सेल कर सकते हैं। यूपीएल नज़र रखेंगे हम लोग यूपीएल पर, आ रहा है, आने दिया जाए उसको। <clears throat> या तो हम 448 के पास बाय करेंगे, अभी तो बाय नहीं कर सकते यूपीएल को, अगर करना होगा तो 448 के पास बाय करेंगे। इंडसइंड बैंक 632 के ऊपर इंडसइंड बैंक ठीक लग रहा है। एक बाय का ऑर्डर इंडसइंड बैंक में 150 क्वांटिटी छः सौ बत्तीस, छः सौ बत्तीस रुपया पचास पैसा और छः सौ बत्तीस रुपया पच्चीस पैसे के साथ इसका 4 का स्टॉप लॉस, 8 का टारगेट के साथ बाय ऑर्डर। क्या वो रिजेक्ट हो गया? कोई बात नहीं, पीएल ने सारा वो ले लिया हम लोगों का मार्जिन, कोई बात नहीं।
एल टी 920 के ऊपर अच्छा लग रहा है एल टी शुरू से 920 के ऊपर अगर टिकता है तो अच्छी बात है। टिक गया क्या, वो तो भाग भी गया 920 के ऊपर, और वो 920 से ही ओपन हुआ। वाह, थोड़ा सा रिजेक्शन है सर। देखिए प्रीवियस हाई को अगर एक बार क्लोज करे तो मस्त आ जाएगा 932 के ऊपर, तो वहां से आपको 5-6 पॉइंट बहुत आसानी से मिल सकते हैं। यूपीएल पे नज़र कहाँ गया, यूपीएल एसीसी सन टीवी, देखिए सन टीवी भी अच्छा लग रहा है, काफ़ी डाउनफॉल है। 435 के ऊपर मुझे ठीक लग रहा है सन टीवी। हाँ 435 के ऊपर, पिछले बार यहीं से कल रिजेक्ट हो गया था सन टीवी, पिछले यहीं से रिजेक्ट हुआ था सन टीवी। 435 के ऊपर ठीक लग रहा है मुझे। पीईएल को बाय ऑर्डर लगाया हुआ हम लोगों ने, ऑर्डर ट्रिगर अभी हुआ नहीं है पीएल में ना, तो यही हमारा डैशबोर्ड है। करेंसी का एक है तो वो मैनेज हो गया। देखिए सैंतीस रुपये का लॉस बचा है करेंसी में, 12 का लॉस बचा है। आप लोग करेंसी में प्रॉफिट में होंगे, है ना। इसमें मैं 10 लॉट और करेंसी का थोड़ा इंक्रीज कर लूँगा 73.75 के स्टॉप लॉस के साथ मैंने इंक्रीज कर लिया इसमें क्वांटिटी 10 लॉट। देखते हैं टारगेट कहाँ तक आता है। अच्छा पीईएल, पीएल अभी नहीं जा रहा है, कोई बात नहीं। तेरह सौ सोलह, एक छोटे स्टॉप लॉस के साथ पीएल को कवर ऑर्डर में, कवर ऑर्डर को 1310 के स्टॉप लॉस के साथ मैं यहीं पे बाय करूंगा। फिलहाल रिजेक्ट हो रहा है, अच्छा सारा मार्जिन ले लिया, कोई बात नहीं। पीएल मार्जिन बहुत लेता है, इस पे ज़्यादा मार्जिन मिलता ही नहीं।
हम्म, नजर रखिए भारती एयरटेल पे, 423 के ऊपर बाय लीजिए। ये यहाँ पे भी बाय पोजीशन बनाएंगे अगर तो थोड़ा सा, लेकिन 423 के ऊपर बाय, स्टॉप लॉस 419 का। जाने के मूड में तो लग रहा है। यूपीएल कहाँ है? मैं तब से यूपीएल यूपीएल किए जा रहा हूँ, वेट करना पड़ेगा। कल तो जस्ट डायल 550 के नीचे ही सेल करना है सर, उसके लो के नीचे ही सेल करेंगे, प्रीवियस लो के नीचे, है ना। कल तो जस्ट डायल ने भी अच्छा काम किया, हम लोगों का दिल खुश कर दिया, गार्डन गार्डन। देखिए 550 के नीचे आप लोगों को मैंने सेल दिया हुआ है जस्ट डायल, और ये देखिए फुर्ती के साथ नीचे आ गया है ना। अगर ऑर्डर लगा रखा है तो अच्छी बात है, नहीं लगाया तो कोई बात नहीं, छोड़ दीजिएगा। पीईएल ऑर्डर ट्रिगर होने वाला है या हो गया? देखिए पीएल ऑर्डर ट्रिगर होने वाला है, है ना। अभी हुआ लेकिन नहीं, थोड़ा सा के लिए बच गया। पीएल पे नज़र रखिए, मैंने तेरह सौ बाईस पचहत्तर और तेरह सौ तेईस ये ऑर्डर रखे, लेकिन ये ट्रिगर नहीं हो रहा है, कोई बात नहीं। अब ये लॉस काट के प्रॉफिट में ये तो आ गया मेरा करेंसी, तो 138 का प्रॉफिट हो रहा है होल। यही अभी तो ट्रिगर नहीं हुआ है पीएल का ऑर्डर, और अभी देखता हूँ क्या रिजल्ट आता है इसका। एयरटेल का एसएल 419, अच्छा पीएल आपने पहले ही बाय कर लिया, मैं तो लेवल के आने के इंतज़ार कर रहा हूँ, वो ब्रेक होगा उसके बाद ही, नहीं होगा तो नहीं होगा, सिंपल है। <coughs> जाएगा तो ठीक। सन टीवी मैंने कहा था 432 के ऊपर है, 435 के ऊपर, अभी नहीं जा रहा है, कोई बात नहीं। एसीसी पे नज़र कहाँ गया है? यूपीएल एक मेरा मार्जिन सारे उसने खा लिया है पीएल ने। जस्ट डायल प्रॉफिट बुक करिए, 1% तो कम से कम प्रॉफिट बुक कर ही लीजिए आप लोग जस्ट डायल में।
ठीक है, कुछ प्रॉफिट बुक कर लीजिए आप लोग। पांच पैसा से ऑर्डर बच गया, पांच पैसा से ऑर्डर बच गया। तो पीईएल क्या करें, रहने दे या ऑर्डर कैंसिल कर दे? कैंसिल कर देता हूँ, क्या कि सारा मार्जिन तो इसी ने ले लिया है ना। कैंसिल अभी करता हूँ, सारा मार्जिन इसी ने लिया है। दूसरा ऑर्डर अभी लगाता हूँ, एक मिनट। देखिए 100 क्वांटिटी को पिरामल पीएल को 200 क्वांटिटी वाला जो ऑर्डर था उसको कैंसिल करके 100 क्वांटिटी किया। और जस्ट डायल में आप लोग ने प्रॉफिट बुक कर लिया होगा, उम्मीद है। मैं यहीं पर से 100 क्वांटिटी को ना कवर ऑर्डर पे 100 क्वांटिटी को पिरामल को बाय करूंगा 1310 के स्टॉप लॉस के साथ। एक छोटे से स्टॉप लॉस के साथ मैंने यहाँ पे बाय किया है पिरामल को 100 क्वांटिटी को। क्लियर है? पिरामल का 200 क्वांटिटी ब्रैकेट ऑर्डर में था, उसको कैंसिल करके 100 क्वांटिटी ब्रैकेट में लगाया और 100 क्वांटिटी को करंट प्राइस पे छोटे स्टॉप लॉस के साथ यहीं पे बाय किया और वेट करेंगे अब बस, क्योंकि यही मेरा ट्रेड है, ज़्यादा ट्रेड नहीं। 526 का ऑलरेडी लॉस है तो कोई खास लॉस नहीं है, उससे कोई टेंशन नहीं है। देखते हैं ये कवर होता है या नहीं होता है, वेट करेंगे। अब मुझे लगता है कवर हो जाएगा, कोई उतना खास परेशानी वाली बात नहीं है। मेरा स्क्रीन साउंड क्लियर है? All is okay, all okay. तो करंट प्राइस पे पीएल को बाय किया है 1310 के स्टॉप लॉस के साथ। 100 क्वांटिटी ऊपर मैंने रखा हुआ है बाय के लिए, तो देखते हैं क्या रिजल्ट आता है। 200 क्वांटिटी जो ब्रैकेट में था उसको पहले मैंने कैंसिल किया और अलग अलग लगाया ऑर्डर। अच्छा, इधर जो है करेंसी, आप लोगों ने अगर प्रॉफिट बुक किया तो अच्छी बात है, नहीं बुक किया है तो छोटा सा ही स्टॉप लॉस है, कोई ज़्यादा बड़ा स्टॉप लॉस है नहीं। इस पे मैं पहले ही बता दे रहा हूँ कि आज मैं इस पे मतलब कंफर्म नहीं हूँ कि, क्योंकि ऐसे जगह पे ये ओपन हुआ है जहाँ पे डिसीजन लेने नहीं दे रहा है वो। तो अगर रिस्की लेना है, रिस्क लेना है तो एक बार सेल किया हुआ है तो वेट करिए 73.62 के टारगेट के लिए, 73.62 के टारगेट के लिए, ठीक है। देखिए पीएल हो सकता है यहाँ एसएल काटे, वेट करना होगा। छोटा स्टॉप लॉस है, 400 का लॉस होगा, उससे ज़्यादा नहीं होगा। चलिए एसीसी, एसीसी कहाँ गया, चूक गया, ये थोड़ा नेट इशू की वजह से गड़बड़ हो गया। एसीसी पे नज़र था लेकिन निकल गया, खैर कोई बात नहीं, जो निकल गया सो निकल गया। इंडसइंड 40 पॉइंट। हाँ, आज हम लोग टाइम फ्रेम चेंज कर लेंगे, 15 मिनट का टाइम फ्रेम रखेंगे। 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे आज ट्रेड करिए। अगर आप 15 मिनट का टाइम फ्रेम नहीं करेंगे तो आज मामला गड़बड़ हो जाएगा। कि शानदार जगह से ये बाउंस कर रहा है। एक्सपायरी है, काट दो, एसएल ही काट दो तो निश्चिंत हो जाऊं मैं। 1000 रुपये का लॉस लेके काट दो एसएल, एसएल ही काट दो ना, 800 का हुआ है लॉस, कोई दिक्कत नहीं है, काट दो एसएल तो मैं निश्चिंत हो जाऊं फिर कि आज भाई हम लोग लॉस में निकलेंगे। पीएल में 1 रुपए का स्टॉप लॉस बचा है हम लोग का। चलिए वेट करेंगे, वेट। ये जाएगा नहीं लगता है नीचे, आज, आज ये एकदम साइडवेज है, फंसा देगा ये। हाँ देखिए मेरा एसएल कट गया है पीईएल में, और टोटल लॉस कितने का हुआ है, 1500 का लॉस हुआ है। कोई खास लॉस नहीं है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। यूएसडी एनआर में क्या आ गया, यूएसडी, यूएसडी <laughs> कोई पोजीशन नहीं है मेरे पास, खत्म हो गया पोजीशन है ना, कोई पोजीशन नहीं है। 489 का लॉस बुक किया है पिरामल में, और करेंसी में लॉस बुक किया 1011, ठीक है, और टोटल लॉस 1500 का हो गया। <laughs> तो आज खुशी की बात है कि हम लोगों ने लॉस बुक किया, मैंने लॉस बुक किया है पर्सनली। एक ऑर्डर पीएल में मेरा पेंडिंग है, खैर कोई टेंशन नहीं, वो जब जाएगा तब जाएगा, उसके लिए कोई <laughs> दिक्कत वाली बात नहीं है। वेट करेंगे थोड़ा। देखिए करेंसी कैसा भागा, अपसाइड का मूवमेंट है ना। मैंने पहले ही कहा ऐसे जगह पे जिसका डिसीजन नहीं ले सकता।
ऐसा जगह गोदरेज की, गोदरेज सर, गोदरेज तो निकल गया ना प्रॉपर्टीज, वो तो सत्रह पॉइंट डाउन है, देख रहे हैं ना। सैंतीस का स्टॉप लॉस लगाया, दस पॉइंट तेरह पॉइंट का स्टॉप लॉस लगाएंगे, इतना बड़ा स्टॉप लॉस तो मैं नहीं लेता। तेरह चौदह पॉइंट सत्रह पॉइंट का स्टॉप लॉस बनेगा तो कैसे ट्रेड होगा? इतना बड़ा स्टॉप लॉस में तो ट्रेड ही नहीं कर सकता फिर। <clears throat> ओके चलिए, यही है, पंद्रह सौ का लॉस बुक किया है, कोई खास लॉस नहीं है मेरा। आज एक्सपायरी है इसलिए ज़्यादा उछल कूद नहीं करना है, आराम आराम से बैठ के रहिए। देखता हूँ कुछ मिलेगा आप लोगों के लिए तो दे दूंगा, मेरा तो रिस्क कंट्रोल में है अपने पास में। जस्ट डायल मैंने तो आप लोगों को भी कमा के दे दिया कल। अच्छा ये यूपीएल का टारगेट नोट कर लिए, 459 के आसपास का होगा। एक अंतिम ट्रेड है मेरा, लॉस है 1333 का, बस ये अंतिम ट्रेड हो रहा है यूपीएल। तो 460 का टारगेट, यहाँ से 6 पॉइंट अगर जाते हैं तो पच्चीस तक पंद्रह सौ कवर हो जाएगा सब। वेट करेंगे इसमें, और करेंसी कोई छोड़ देंगे, कोई व्यू नहीं करेंसी में। यहाँ से बाउंस लिया है ज़बरदस्त, लेने देंगे, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। हाँ, हालांकि करेंसी मूवमेंट में है लेकिन अनडिसीजन है, एग्जिट हो गया आप बढ़िया, अनडिसीजन है, इसलिए मैंने पहले ही कहा कि ऐसे जगह पर वो ओपन है कि मैं डिसीजन नहीं ले सकता, उस जगह पे नो ट्रेड होता है। इसीलिए आप लोगों को पहले ही बोल दिया था कि अगर आप रिस्की ट्रेडर हैं, इफ शुरू में लिख दिया था आप लोगों को कि अगर आप रिस्की ट्रेडर हैं तो फिर तभी ट्रेड करें, नहीं तो छोड़ दें उसको। PL place order sell at one three two three, हाँ ठीक है सर। पीएल जा रहा है क्या? ये पीएल तो यहीं पे घूम रहा है, जाएगा सर, ये तब जाएगा जब हम लोग नहीं देखेंगे, तब जब हम लोग नहीं देखेंगे ना इसको, ये तब जाएगा, उसके पहले तो नाटक देगा ये। तू ही अखियों की धड़कन। चलिए बस यूपीएल 460 का टारगेट देगा नहीं देगा दोनों देख लेंगे। यूपीएल मेरा लेवल क्या था, 446, काफी ऊपर ओपन हो गया ये।
Four fifty six, four fifty six पर बाय करना था, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ से। एसीसी सेल, एसीसी सर निकल गया प्रमोद जी, एसीसी तो कभी से नज़र रख रहा था, उस वक्त खुल ही नहीं रहा था ये एसीसी। ऐसे सेल करना है तो रिस्क लीजिएगा तो छः पॉइंट का, आठ छः चौदह, सात पॉइंट का रिस्क आ रहा है एसीसी में। इस जगह पे भी सेल हो सकता है, सात पॉइंट का रिस्क है। क्या लिख रहे हैं आप, जैसा एक्सपीरियंस मार्केट में नहीं सिखा रहे हैं और दूसरे मज़े ले रहे हैं। नहीं समझा पूरी बात, दूसरे मज़े ले रहे हैं क्या, नहीं समझ रहा, पूरा क्लियर करिएगा। मतलब आप चाहते हैं कि मैं जाके मार्केट में सिखाऊं, सेमिनार वगैरह करूं, ऐसा कुछ चाह रहे हैं आप? मेरे ख्याल से आप शायद ये कहना चाह रहे हैं। हाँ नहीं सर, माफ़ करिए उसके लिए, ना ना नहीं सर, वो जो कर रहा है उसको करने दिए, मैं वो नहीं करूँगा, सॉरी। मार्क वो सेमिनार वगैरह जाके बाहर पॉसिबल नहीं है, ना ना। वेबिनार होता है मेरा, सेमिनार नहीं होता है ना, मेरा वेबिनार होता है। जैसे नेक्स्ट वेबिनार जो है वो तेईस नवंबर से स्टार्ट है मेरा, है ना, उसका रजिस्ट्रेशन का लास्ट डेट है अठारह नवंबर। वो पूरा वन मंथ का वेबिनार होता है, कोर्स होता है वो। सेवन पॉइंट सेल साइड, बढ़िया बढ़िया, एंजॉय करिए। भारती एयरटेल से अगर प्रॉफिट बुक करना है तो आप बुक करें, और स्टॉप लॉस टेल करना है टेल कर लिए। कोर्स का फीस सर वो तो मेरे उस पे बैनर पे चलता है ना, वो बैनर वो वेबसाइट पे भी चलता है, बैनर में भी चलता है, वो देखते होंगे मास्क लगा हुआ आता है, है ना, उसमें डिटेल रहती है। वेबसाइट RKTRADING.online पे जाएंगे, आपको वहाँ पे कोर्स का सेक्शन में मिलेगा। बाईस सौ का प्रॉफिट भी डिलाइट में, बढ़िया सर, एंजॉय करिए, लेवल हो गए हैं। और भारती एयरटेल में भी प्रॉफिट एंजॉय करिए, है ना। दे दे ऑल आर सीट, अरे उन लोग का क्या करिएगा, इंदौर वाले का ऐसे ही चलता रहता है, कोई टेंशन नहीं लीजिए। बुक एयरटेल प्रॉफिट बुक कर लिया एयरटेल से ना, बहुत बढ़िया, निकल जाइए। ये भी जाएगा ऊपर, यूपीएल भी जाएगा, चार सौ साठ तक जाएगा, उसके लिए कोई टेंशन नहीं है। और जस्ट डायल से भी बुक हो ही गया होगा प्रॉफिट, फाइव थर्टी एट तक का लो लगा दिया था इसने, बढ़िया।
Okay sir, thank you. Just dial में 1200 का प्रॉफिट किया, बहुत सुंदर, मस्त रहिए, टेंशन नको लेने का है, आराम आराम से काम करिए ना। कोई जस्ट डायल भी जाएगा, जस्ट डायल भी 460 459 तक जाएगा ये, ऐसी कोई बात नहीं है, थोड़ा सा परेशान करेगा पर चला जाएगा। <coughs> थाउजेंड का लॉस था, कवर होके 438 का लॉस बचा है, मात्र 600 का लॉस है सर, क्या टेंशन है। हाँ, यूपीएल कैसा चल रहा है? यूपीएल भी प्रॉफिट में 300 200, अच्छा ठीक है, कोई टेंशन नहीं, कितना हेडेक लेंगे टेंशन। अच्छा, no tension with your sitting, बढ़िया। एयरटेल बुक कर लिया, यूपीएल होल्ड किया, बहुत बढ़िया। जस्ट डायल को यहाँ पे सेल नहीं करना, जस्ट डायल का हो गया जो काम होना था, जो काम होना था ना सर एक्चुअली हो गया है अभी। अब ये चला जाए किसी कारणवश नीचे तो अलग बात है, लेकिन एक्चुअली जितना इसको आना था मेरे हिसाब से आज के लिए वो आ गया। तो क्या करें, हमेशा एक्सपायरी के दिन में <laughs> लॉस होता है इसका क्या, तो एक्सपायरी के दिन ट्रेड नहीं करी। <laughs> अभिजीत जी, जी है ना, अभिजीत जी, जिस रास्ते में चलने पे आपको बार बार कांटा चुभ रहा है तो दो उपाय है, आप उस रास्ते को बदल दीजिए, और अगर चलना ही है तो उस रास्ते को पहले साफ कर लीजिए, पीसीसी रोड बनवा लीजिए, है ना, पीसीसी रोड बना लीजिए, क्लियर कर लीजिए, तब चलिए। कहने का मतलब है आप एक्सपायरी को ही स्टडी करिए। फिर कहने का मतलब है कि आप एक्सपायरी में बड़े टाइम फ्रेम का वेट करिए, इस एक, एक डायरेक्शन लेने का कि मार्केट का डायरेक्शन किस तरफ है। ऑलरेडी एक्सपायरी के दिन ऐसा होता है, मार्केट एक रेंज में घूमता है। ये क्या है, ये एक रेंज है ना, ये एक छोटा सा रेंज है, देखिए ये एक छोटा सा रेंज है एक्सपायरी के दिन का। अब यहाँ ऊपर जाएगा नीचे जाएगा कोई नहीं जानता, कोई नहीं जानता। तो हम इस रेंज को आ, क्या करते हैं, साफ होने का वेट करेंगे, क्लियर होने का वेट करेंगे, तभी तो। लेकिन हम लोग जल्दबाजी में ना ट्रेड करते हैं, बहुत सारे लोग कैसे मैं स्थिर था, आप लोग पूछे जा रहे थे ये स्टॉक वो स्टॉक, मैंने कहा वेट करिए वेट करिए, मिलेगा तो करेंगे। तो एयरटेल मिला, कर लिया आपने, वो जस्ट डायल दिया मैंने, कर लिया, कोई टेंशन नहीं। पीएल भी मिला, लेकिन पीएल वो नीचे है, उससे कोई टेंशन वाली बात नहीं, पीएल भी जाएगा ऊपर, जब जाएगा तब जाएगा, लेकिन अब चूंकि उससे हम लोग निकल गए तो निकल गए, तो मिलेंगे ऐसे स्टॉक आपको मिल जाते हैं, लेकिन आपको वो ध्यान देना पड़ता है और वेट करना पड़ता है सही जगह पे लेने। <clears throat> करेंसी में जो लॉस हुआ था वो लॉस काट के हजार का जो था लॉस वो काट के प्रॉफिट में आ गए नहीं हम लोग, तो हो जाता है। आप अगर किसी चीज़ पे बिलीव करते हैं, अपनी स्टडी पे बिलीव करेंगे तो वो काम हो जाएगा, पर करना पड़ता है बिलीव, बिना किए तो नहीं चलेगा दादा, बिना किए तो कोई चलवे ना दादा। 380 का प्रॉफिट।
<clears throat> तुम्ही माता पिता तुम। और देखिए पीईएल को मैं बोल रहा हूँ ना, पीएल भी आज पॉजिटिव क्लोज होगा, ग्रीन में क्लोज होगा। आप देखिएगा वो क्लोज होना है उसको ग्रीन में, चाहे वो जितना नाटक दे दे अभी, वो उसको क्लोज होना होगा ग्रीन में। Sun TV buy order trigger, okay sir wait करिए। और मैं तो यूपीएल पे बको ध्यानम यानी बगुला के ध्यान के जैसा लगा के बैठा हूँ। आज 459 तक। और इधर यही है, करेंसी है, चल रहा है 162, 160, ठीक है। अब क्या टेंशन है सर, इसमें स्टॉप लॉस को नीचे ले आऊँगा, छोटा स्टॉप लॉस कर दूंगा। ये 62 तक जाना चाहिए मेरे ख्याल, अगर ये काम करता है तो 62 तक जाना चाहिए, यहाँ तक इसको आना चाहिए एक बार। अगर ये 69 को ब्रेक करेगा तब, और नहीं तो नहीं जाएगा फिर। देखिए ये जो मेरा 1500 का लॉस था वो तो प्रॉफिट में आ गया सर। यूपीएल में 342 का प्रॉफिट, करेंसी में 312 का, है ना। लॉस खत्म हो गया ना सर जी, लॉस तो खत्म हो गया हमारे, लीजिए, है ना। तो हो जाता है, हालांकि कम है प्रॉफिट, लेकिन ग्रीन में तो है, वो बढ़ जाएगा, वो धीरे धीरे वो ग्रीन वाला बढ़ जाएगा, है ना, वो ग्रीन वाला एरिया बढ़ जाएगा मेरा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। बस वेट करना है सही जगह का, थोड़ा सा पेशेंस के साथ। यूपीएल एक हज़ार ग्यारह सौ का प्रॉफिट, देखिए जो लॉस हुआ था सारा लॉस कवर करके 840 के प्रॉफिट में हम लोग यूपीएल आ गए, है ना। 460 का 59 का टारगेट बोला है, वो तो टारगेट कुछ लोग अगर आप लोग बुक करना चाहे तो कर सकते हैं, मैं 459 के लिए वेट करूंगा। ठीक है, अभी अच्छा खासा चल रहा है, कोई टेंशन नहीं, सारे लॉस खत्म, 903 का प्रॉफिट हो गया, 1000 हो गया, लीजिए देखते थे 1100 हो गया, ये लीजिए कमाल हो गया सर, हाँ शानदार हो गया। वेट करेंगे, कोई टेंशन नहीं है, आराम आराम से। गर्दा हो गया ना यूपीएल, बुक कर लीजिए। <laughs> बुक करना है तो कर लीजिए ना। मैंने बोला ना उसको जाना तो है ऊपर, थोड़ा सताएगा, डराएगा, धमकाएगा, पर जाएगा। पीएल भी जाएगा ऊपर, पीईएल भी जाना है ऊपर, <clears throat> पर उसको मैं थोड़ा, तो भाई का इज्जत का सवाल हो गया। यूपीएल 1230 का प्रॉफिट बुक कर लिया, यहीं पे 2 पॉइंट है, वो भी मिल जाएगा, ठीक है, ये भी मिल जाएगा, उसमें कोई टेंशन नहीं, लेकिन मैंने बुक कर लिया, मेरा सारा लॉस काट के प्रॉफिट में हम लोग आ गए। और करेंसी भी सर देखिए बात मान के नीचे ही जा रहा है, देखिए धीरे धीरे, है ना, नीचे जा रहा है। 473.62 के आसपास इसको आना चाहिए।
तो इसमें भी टोटल ठीक ठाक प्रॉफिट है पंद्रह सौ का। अब कोई ट्रेड नहीं है, सिर्फ करेंसी का एक ट्रेड बचा हुआ है। हो गया ना, आप लोग भी निश्चिंत हो गए प्रॉफिट में, लिख दीजिए एक बार तो मजा आ जाए, और फिर हम लोग नवरात्रि करके, शुभ नवरात्रि करके घर चल जाएंगे क्या। <clears throat> ठीक है सर। <clears throat> जितना लॉस में थे उतना प्रॉफिट में हम लोग, है ना। करेंसी सर सेवन वहीं ऊपर के पास में ही सेल कर सकते थे हम लोग, हालांकि यहाँ पे भी कर सकते हैं, छोटा रिस्क है, ले सकते हैं, सेवेंटी फाइव का रिस्क लगेगा, seventy three point seventy five का, और वेट कर सकते हैं आप, ठीक है, प्रॉफिट में। चलिए तो क्लोज करें सर। समय हो रहा है दोस्तों दस बज के अड़तीस मिनट अट्ठारह सेकेंड। देखिए करेंसी ने अपने सपोर्ट को ब्रेक कर दिया और जो मैं टारगेट बता रहा था seventy three point sixty two के आसपास का, वो आने की कोशिश कर रहा है। तीस लॉट है, बारह सौ का प्रॉफिट चल रहा है, तो बारह सौ और भी यहाँ पे आ सकता है। कुल मिला के दो ढाई हज़ार करेंसी में मुझे यहाँ पे मिल जाएंगे, उसमें कोई टेंशन वाली बात फिलहाल नहीं है। तो करेंसी का एक लेवल जिस पे बिलीव के साथ मैं ट्रेड कर रहा हूँ कि भाई इसको जाना चाहिए नीचे, अगर आता है तो अच्छी बात है, नहीं तो स्टॉप लॉस को मैं धीरे धीरे नीचे लेता आऊँगा। देखिए एकदम सटा दिया है मैंने, काफ़ी छोटा कर दिया स्टॉप लॉस, और वेट करेंगे इसके लिए कि क्या इसका रिजल्ट आता है करेंसी में। मैं देखिए अपना प्रॉफिट के नीचे मैंने स्टॉप लॉस को ट्रेल कर लिया, ठीक है, ये मैंने ट्रेल कर लिया, ट्रेलिंग एसएल कर लिया और इसको छोड़ दिया। अभी वेट करेंगे क्या ये seventy three point sixty two के आसपास आता है या नहीं आता है। रिकॉर्डिंग अभी पॉज कर रहा हूँ, थोड़ी देर में आपको फिर मैं अपडेट करूंगा। सत्रह सौ का प्रॉफिट हो चुका है दोस्तों करेंसी में, सोलह सौ बासठ। देखिए धीरे धीरे अच्छे तरीके से नीचे आ रहा है। समय दस बज के इकतालीस मिनट छत्तीस सेकंड हो रहा है। सत्रह सौ का प्रॉफिट ये आ जाएगा तिहत्तर पॉइंट सिक्सटी टू के आसपास में आएगा। और देखिए तेजी से आ रहा है, अठारह सौ हो गए, अठारह सौ हो गए, और वेट करेंगे क्या इसका रिजल्ट आता है। और इधर पीएल में दोस्तों मैंने पोजीशन बनाया हुआ है, जैसा कि आपको मैं यहाँ दिखा दूं। पीएल का सौ क्वांटिटी को मैंने ब्रैकेट ऑर्डर में बाय किया है तेरह सौ दो रुपये के आसपास में, और एक जो कवर ऑर्डर में पहले मैंने चार सौ नवासी रुपये का लॉस खाया था, उसमें मैंने पचहत्तर क्वांटिटी का फिर से बाय ऑर्डर लिया है। तो कुल मिला के जो मेरा पोजीशन है यूएसडी आईएनआर में पंद्रह सौ सतासी का प्रॉफिट, और पीएल में तीन सौ दस ब्रैकेट ऑर्डर में लॉस है, और पीएल में कवर ऑर्डर में तीन सौ उन्नीस। लेकिन ये दोनों जो पीएल है ना, पीईएल यानी पिरामल इंटरप्राइज, आप देखेंगे प्रॉफिट में ही आज क्लोज होगा। इक्कीस सौ बहत्तर का प्रॉफिट हो चुका है। पीएल आज मेरा प्रॉफिट में ही क्लोज होगा। यूपीएल में बारह सौ तीस का प्रॉफिट हम लोगों ने बुक किया आपके सामने, जैसा कि आपने देखा, मस्त प्रॉफिट आया। पीएल जो अभी लॉस में दिख रहा है आपको, थोड़ी देर में आप देखेंगे ये पीएल अपने आप तेरह सौ के ऊपर, तेरह सौ पाँच के ऊपर, दस के ऊपर ये ट्रेड करता हुआ आपको नज़र पीएल आएगा। थोड़ा सा नज़र बना के रखेंगे। क्या हुआ मूवमेंट, अच्छा नेट इशू हो रहा है, एक मिनट मैं रिफ्रेश कर देता हूँ थोड़ा सा, है ना, रिफ्रेश कर लेता हूँ। ये रिफ्रेश कर लिया, आ जाएगा अभी।
ये देखिए आपके सामने मैंने रिफ्रेश भी कर दिया और पीएल का ऑर्डर, पीएल डैशबोर्ड दिखा दो। देखिए पीएल में अब प्रॉफिट होना स्टार्ट हो गया, अस्सी रुपये का अब लॉस बचा है, टोटल चौबीस सौ का प्रॉफिट है ना। ये ऑल पोजीशन दिखाता हूँ। अब देखिए यूएसडीएनआर में चौदह सौ चालीस, यूपीएल में बारह सौ तीस का प्रॉफिट, पीएल में पंचानवे का प्रॉफिट शुरू हो गया। जो ब्रैकेट ऑर्डर में लिया था उसमें प्रॉफिट शुरू हो गया। तो ये पीएल का चार्ट आपके सामने आ गया और ब्रैकेट ऑर्डर वाला प्रॉफिट में आना स्टार्ट हो गया। अभी देखिए अस्सी रुपये का लॉस दिखा रहा है, अभी वो कन्वर्ट हो जाएगा। शायद चार्ट में कुछ स्लो आ रहा है, कोई बात नहीं, आ जाएगा। नेट तो सही है, रिफ्रेश करता हूँ तो आ जाता है। <clears throat> एक मिनट दोस्तों, फिर से एक बार रिफ्रेश कर दिया, एक बार फिर से रिफ्रेश कर दिया है दोस्तों मैंने। और पीईएल का जो चार्ट है आपके सामने लाता हूँ। पीईएल यहाँ देखिए शानदार पीएल तेरह सौ तीन पे चल रहा है, इसका मतलब है पीएल ज़बरदस्त प्रॉफिट में आ रहा होगा। डैशबोर्ड खोलता हूँ, डैशबोर्ड में दिख जाएगा। देखिए चौबीस सौ पच्चीस सौ का प्रॉफिट हो गया और पच्चीस सौ ऑल पोजीशन आ जा भाई। हाँ, तो यूपीएल में बारह सौ तीस का प्रॉफिट बुक किया, यूएसडीएनआर में ग्यारह सौ सैंतीस का प्रॉफिट, पीएल में पाँच रुपये का भी प्रॉफिट दिखा रहा है मात्र, कोई बात नहीं, वो प्रॉफिट में आ जाऊंगा, ज़्यादा आ जाएगा, कोई टेंशन नहीं। पीएल का चार्ट यहाँ पे ओपन कर देता हूँ, पीईएल। हाँ दोस्तों, ये पीएल का चार्ट देखिए, समय दस बज के सैंतालीस मिनट चौबीस सेकंड, पीएल में प्रॉफिट में आ गया हूँ। और अभी मैं क्या हुआ, अच्छा मैं FYERS वन भी खोलने की कोशिश कर रहा हूँ, तो यहाँ से कभी कभी एरर आता है तो FYERS वन में देख लूँगा। तो पीएल में प्रॉफिट है और ऑल पोजीशन है, डैशबोर्ड आपके सामने अट्ठाईस सौ तैंतीस का प्रॉफिट हो चुका है। पीएल यूएसडीएनआर में पंद्रह सौ सतासी का प्रॉफिट चल रहा है। आपको इसका भी लेवल दिखाता हूँ, सेवेंटी थ्री पॉइंट सिक्सटी टू की बात मैंने कहा है और ये नीचे आने की पूरी कोशिश कर रहा है। सेवेंटी थ्री पॉइंट सिक्सटी टू पर एक लाइन लगा देता हूँ, यहाँ यहाँ पे आ जाएगा। और पीएल की बात है, यूपीएल का तो काम हो गया, यूपीएल में प्रॉफिट बुक है, पीएल में चल रहा है ये प्रॉफिट पैंसठ रुपये का, तो तेरह सौ पच्चीस का इसका प्रॉफिट टारगेट होगा। ब्रैकेट ऑर्डर का जो टारगेट है तेरह सौ पच्चीस का मैंने सेट रखा है। कवर ऑर्डर में जो पचहत्तर क्वांटिटी है वो देखता हूँ, जो मैंने पहले लॉस चार सौ नवासी बुक किया था उसी का ये कवर हो रहा है, ठीक है। अरे यार FYERS वन, तो यहाँ पे ये कवर ऑर्डर जो है, अब देखिए कवर वाला भी जो लॉस में था वो भी प्रॉफिट में आ गया। तो ओवरऑल तीन हज़ार का प्रॉफिट हो गया, चौंतीस सौ हो गया। तो आप जैसा कि देख पा रहे हैं चौंतीस सौ, मुझे लग रहा है आज भी मैं पाँच हज़ार समेट सकता हूँ, मे भी हो सकता है, पॉसिबल है। अगर पीएल अपना रंगत पे आ गया, पीएल अपना हिसाब से आ गया तो पाँच हज़ार हो जाएंगे। करेंसी पे मुझे ध्यान रखना होगा क्योंकि करेंसी अट्ठारह सौ सैंतीस का एक प्रॉफिट दे रहा है, तो एक अच्छा खासा सेवेंटी थ्री पॉइंट सिक्सटी टू का टारगेट का मैं वेट कर रहा हूँ। दस लॉट इसका, ये सारे स्टॉप लॉस को मैं अब उठा लूँगा बिल्कुल यहाँ पे, बिल्कुल नीचे धीरे धीरे टेल करता चला जा रहा हूँ, इसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं है। छोटा बड़ा इस तरह से टेल करके नीचे आते का हम लोग वेट करेंगे।
और नीचे आने का हम लोग वेट करेंगे। 2000 का प्रॉफिट करेंसी में आ गया, इधर एक बार और लो लगा देगा तो 73.62 का टारगेट डन हो जाएगा। ठीक है, उन्नीस सौ बासठ का इधर प्रॉफिट चल रहा है। और इधर देखिए पीएल की बात करता हूँ तो पीएल भी शानदार अपना रिजल्ट देता हुआ चला जा रहा है। टोटल प्रॉफिट तैंतीस सौ के आसपास का हो गया है। समय दस बज के उनचास मिनट बाईस सेकंड। और आप, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल RKTRADING, मैं हूं आपका दोस्त आपका होस्ट आर के। देखिए करेंसी शानदार, नीचे दो हज़ार का प्रॉफिट आता हुआ दिखाई दे रहा है। यहाँ आता, आता है तो मुझे ढाई हज़ार तीन हज़ार के प्रॉफिट मिल सकते हैं। तो वेट करेंगे। और स्टॉप लॉस मैंने ट्रेल कर दिया है तो कोई टेंशन वाली बात ऐसे इसमें नहीं है। तो अभी वेट करता हूँ इसके लिए, नेट इशू है थोड़ा और कोई बात नहीं। तो तीन हज़ार का प्रॉफिट में है हम। पीएल का एक टारगेट, बड़ा टारगेट का वेट कर रहा हूँ, बारह सौ, तेरह सौ पच्चीस तक का पीएल का मैं टारगेट का वेट कर रहा हूँ, तेरह सौ पच्चीस तक का वेट करूंगा। अभी फिलहाल रिकॉर्डिंग पॉज करता हूँ। तो दोस्तों इसने लो लगा दिया है तिरसठ पचास का, समय दस बज के इक्यावन मिनट तैंतीस सेकेंड, तिरसठ पचास का लो लगा दिया। तो मैं स्टॉप लॉस को और नीचे ले आऊँगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। धीरे धीरे बिल्कुल स्टॉप लॉस को छोटा करता चला जा रहा हूँ, जहाँ से भी बुक होगा हो जाएगा, कोई टेंशन नहीं है। ये मैंने एकदम छोटा कर दिया। तो पहले आपने देखा इसमें पहले मैंने लॉस बुक किया था और उसके बाद फिर मैं प्रॉफिट में आ गया। तो बिलीव के साथ ट्रेड करेंगे तो चीज़ें ऐसी हो जाती है, काम करता है, स्टडी करना पड़ेगा, रीड करना पड़ेगा, अध्ययन करना पड़ेगा, उसका कोई सब्स्टिट्यूट ही नहीं है इस मार्केट में। जब तक रीड नहीं करेंगे उसका कोई सब्स्टिट्यूट नहीं है। वेट करेंगे। टोटल पोजीशन जो है पैंतीस सौ के आसपास का, पंद्रह सौ और अगर इसमें आ जाते हैं तो मेरा पाँच हज़ार वाला टारगेट आज का भी डन हो जाएगा। एक्सपायरी डेट है, छत्तीस सौ हो चुके हैं प्रॉफिट, पाँच हज़ार अगर आ जाता है सैंतीस सौ हो रहा है, छत्तीस सौ तिरानवे, सैंतीस सौ हो जा भाई मेरे, पैंतीस सौ कोई बात नहीं, सैंतीस सौ हो जा तो मस्त हो जाएगा, चौंतीस सौ ठीक है, पाँच हज़ार आ जाएगा मेरे ख्याल से। पीएल अगर चल गया तो पाँच हज़ार आने से कोई नहीं रोक सकता। फिर अभी देखता हूँ पीएल का क्या रिजल्ट आता है। स्टॉप लॉस अब पीएल में मैं थोड़ा सा ऊपर कर लूँगा, थोड़ा सा रिस्की जगह पे था इसलिए स्टॉप लॉस को थोड़ा सा ऊपर उठाने में समझदारी है। वेट करूंगा तेरह सौ पच्चीस के टारगेट के लिए पीएल का वेट करूंगा, प्रॉफिट बीच बीच में बुक करता रहूंगा। ब्रैकेट ऑर्डर लेने पर ना सौ क्वांटिटी लिया तो देखिए एक क्वांटिटी, उन्नीस क्वांटिटी, पाँच क्वांटिटी कैसे कैसे मिला है, है ना, ये तो अलग लोचा है, उन्नीस है ना, तो इस ब्रैकेट ऑर्डर में ऐसा होता है, इसलिए उसके लिए कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चलिए, मैंने टेलीग्राम पे भी कॉल दिया हुआ है इसका पीएल का, तो उम्मीद करता हूँ आप लोग अभी प्रॉफिट में ही होंगे। तेरह सौ के ऊपर ही बाय दिया था, चलिए कोई बात नहीं। और इधर करेंसी कैसा है, दो हज़ार है, मस्त है, कोई टेंशन नहीं है।
मैं यहाँ से दस पॉइंट दस लॉट का स्टॉप लॉस और नीचे कर लूँगा ताकि 20 लॉट मेरा प्रॉफिट यहाँ पे बुक हो जाए, 10 लॉट का प्रॉफिट यहाँ पे। तो कम से कम टारगेट के पास तो आ ही गया ना, जो टारगेट का उसका लमसम तो ये आ ही गया है ना। तो वेट कर लेता हूँ इसमें। अब जो प्रॉफिट बुक हो गया तो अच्छी बात है, नीचे आ गया तो और अच्छी बात है। और अब जो मेरा मेन फोकस रहेगा वो रहेगा PEL यानी पिरामल इंटरप्राइजेस पे। ऑल पोजीशन चौंतीस सौ पैंतीस सौ के साथ बना हुआ हूँ। चलिए रिकॉर्डिंग पॉज करता हूँ। इसने तेरह सौ सात रुपये का लगभग हाई लगा दिया दोस्तों। तो फर्स्ट टारगेट जो मैंने टेलीग्राम पे दिया है वो डन हो चुका है और ऑल पोजीशन देखिए चार हज़ार पैंतालीस सौ का प्रॉफिट बन चुका है, क्योंकि करेंसी भी शानदार 73.62 के पास जो था वो लेवल आ रहा है। तो मैं इसमें बना हुआ, ये टारगेट मेरा डन हो गया है करेंसी का। मैं इसको यहाँ से 10 लॉट का तो प्रॉफिट पहले मैं बुक करूँगा। ये मैंने कर लिया 10 लॉट का प्रॉफिट बुक, ठीक है। अब बचे हैं मेरे 20 लॉट, तो 20 लॉट का मैं स्टॉप लॉस को और नीचे ले आऊँगा, कोई दिक्कत वाली बात इसमें नहीं है। और इधर अब जो पीएल की बात है तो पीएल देखिए शानदार तरीके से चल रहा है, 1300 अभी इसने 7 का हाई लगा, तो फर्स्ट टारगेट डन हो गया है। तो टोटल इस हिसाब से जो प्रॉफिट है वो बयालीस सौ तैंतालीस सौ के आसपास का। पाँच हज़ार का टारगेट है, अब मात्र पाँच सौ रुपये और बचे हैं, पाँच सौ रुपये और मिलेगा। अभी सात सौ रुपये हो गया, यहाँ से सात सौ रुपये और मिलेगा तो मेरा पाँच हज़ार वाला टारगेट डन हो जाएगा, है ना। करेंसी में बीस लॉट बचा है और देखता हूँ, देखिए seventy three point sixty two का टारगेट डन हो गया ना, डन डन हो गया, सत्ताईस सौ का प्रॉफिट हो गया यहाँ से। तो ये ठीक ठाक आ गया, इसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं। अब यहाँ से मैं दस लॉट को और बुक कर लूँगा, ठीक है, दस लॉट को और बुक कर लूँगा तो बीस लॉट बुक हो गया। अब ये दस लॉट का मैं स्टॉप लॉस टेल करके छोड़ दूंगा, ये करके और छोड़ दिया, इसका काम खत्म, इसमें अब हमको कोई दिमाग नहीं लगाना। और इधर बयालीस सौ का प्रॉफिट है, तो इसका मतलब है पीएल थोड़ा नीचे आ गया, कोई टेंशन वाली बात नहीं। तो अगर एक बार पीएल चल गया मूवमेंट में तो पाँच हज़ार से ज़्यादा का प्रॉफिट भी बना के वो मुझे दे सकता है। तो रिकॉर्डिंग पॉज करता हूँ, समय दस बज के अंठावन मिनट चौवन सेकेंड, और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल RKTRADING. मैं हूं आपका दोस्त आपका होस्ट आर के। मैंने खुद भी किया पीएल पे ट्रेड और आपको भी दिया टेलीग्राम पे, आपने भी फर्स्ट टारगेट बुक कर लिया होगा मेरे ख्याल से, तेरह सौ सात रुपये का एकदम हाई लगा दिया इसने। तो देखिए अभी बयालीस सौ का प्रॉफिट चल रहा है, करेंसी का भी टारगेट डन हो गया, दस लॉट ही बचा है। और, और यूपीएल ने देखिए शानदार रिजल्ट दिया ना, यूपीएल क्या मस्त गया, कितना बिलीव के साथ यहाँ पे लिया, शानदार प्रॉफिट बना के दिया उसने। चलिए वेट करता हूँ दोस्तों, पाँच हज़ार का प्रॉफिट बन पाता है या नहीं बन पाता है, क्या रिजल्ट इसका आता है ये हम लोग अब यहाँ से देखेंगे, ठीक है ना। रिकॉर्डिंग पॉज करता हूँ, मुझे लगता है बन जाएगा, पाँच हज़ार का प्रॉफिट नहीं बनेगा, बन जाना चाहिए मेरे ख्याल से, नहीं एक बार अगर ये चल गया तो मस्त बन जाएगा। फिर रिकॉर्डिंग अभी पॉज करता हूँ। तो दोस्तों जैसा पाँच हज़ार का टारगेट था, देखिए चार हज़ार नौ सौ नवासी हो गया, यानी पाँच हज़ार हो गया, लीजिए बोलते बोलते पाँच हज़ार हो गया, तो मस्त प्रॉफिट बन गया। पाँच हज़ार का टारगेट आज का भी डन हो गया है। तो मेरा टारगेट है करेंसी पिरामल में तेरह सौ पच्चीस रुपये का टारगेट है। देखता हूँ तेरह सौ पच्चीस, तेरह सौ बीस अगर जाता है तो एक अच्छा प्रॉफिट खासा मैं बुक कर लूँगा। यहाँ पे भी, यहाँ पे आएगा तो मैं पहले इस पचहत्तर क्वांटिटी का प्रॉफिट बुक करूँगा।
और तेरह सौ चौदह पंद्रह के पास में जो सेकेंड टारगेट है। उसके बाद करेंसी तो चल ही रहा है, इसका टारगेट तो ऑलरेडी डन हो चुका है, ये काफ़ी नीचे आ गया, सेवेंटी थ्री पॉइंट सिक्सटी का लो लगा दिया है ना यहाँ तक। तो इसका स्टॉप लॉस को और उठा लूँगा, नीचे कर लूँगा दोस्तों, कोई टेंशन नहीं। दस ही लॉट बचा है तो इसमें छः सत्ताईस सौ का प्रॉफिट, छब्बीस सौ का तो बुक ही है मेरे पास, टोटल देखिए पैंतालीस हो गया, यानी कि पीएल फिर नीचे आने की कोशिश कर रहा है, उसे कोई दिक्कत वाली बात नहीं, पीएल जाएगा ऊपर, आज जाएगा, कोई टेंशन नहीं है, वेट करना पड़ेगा लेकिन, ठीक है। चलिए बहुत अभी हम पॉज कर रहे हैं। नमस्कार दोस्तों, समय ग्यारह बज के छत्तीस मिनट उनसठ सेकंड यानी सैंतीस हो गया, ग्यारह सैंतीस। देखिए पाँच हज़ार का प्रॉफिट जो था, टारगेट जो था वो फिर से डन हो गया लगभग लगभग। अभी करेंसी ये पीएल, अब मेरा करेंसी का ट्रेलिंग असल कट गया, आपको बता दूं करेंसी में मैंने पच्चीस सौ का प्रॉफिट बुक किया है और यूपीएल में बारह सौ तीस रुपये का प्रॉफिट बुक हुआ, जो कि आपके सामने। पीएल एक शानदार चल रहा है, पीएल ही ट्रेड मेरा बचा हुआ है कवर और ब्रैकेट में। अच्छा पीएल में जो पचहत्तर क्वांटिटी था उसमें मैंने पच्चीस क्वांटिटी और ऐड कर लिया, जब वो अभी नीचे आ रहा था ना, मैंने पच्चीस क्वांटिटी और ऐड कर लिया। इसके हिसाब से अभी ये ठीक चल रहा है, कोई टेंशन नहीं। टोटल प्रॉफिट बावन सौ का हो गया, लीजिए मुबारक हो, इक्यावन सौ हो गया, बावन सौ हो गया। तो आराम से देखिए पाँच हज़ार ब्रेक हो गया, हमारा प्रॉफिट टारगेट डन हो चुका है, बावन सौ हो गया। तेरह सौ पच्चीस का टारगेट ब्रैकेट ऑर्डर के लिए है और तेरह सौ सोलह या पंद्रह के आसपास जाएगा तो ये सौ क्वांटिटी जो कवर में उसका प्रॉफिट मैं बुक कर लूंगा। तो फिलहाल पाँच हज़ार के प्रॉफिट के साथ मैं बना हुआ हूँ। रिकॉर्डिंग अभी पॉज करता हूँ। तो दोस्तों इसने हाई तेरह सौ बारह रुपया पचासी पैसे का लगा दिया है और यहाँ पे सौ क्वांटिटी वाला मैं प्रॉफिट जो कवर ऑर्डर वाला है उसको मैं बुक करूंगा, जैसा कि कहा था। तो ये मैं बुक कर लेता हूँ। ये मैंने टोटल सौ क्वांटिटी वाला प्रॉफिट बुक कर लिया कवर ऑर्डर वाला, ठीक है ना। तो अभी समय हो रहा है, अभी आपको दिखा दूँ ग्यारह बज के सैंतालीस मिनट दस सेकेंड। टोटल जो प्रॉफिट है वो चौवन सौ के आसपास का है। आप ऑल पोजीशन देखिए, करेंसी में पच्चीस सौ पंद्रह का, यूपीएल में बारह सौ तीस का और पीएल में आठ सौ साठ कवर ऑर्डर, कवर ऑर्डर वाला में आठ सौ अठारह का प्रॉफिट बुक किया और जो ब्रैकेट ऑर्डर में वो आठ सौ साठ का प्रॉफिट चल रहा है। तो एक पोजीशन बचा है ब्रैकेट ऑर्डर वाला और इसमें मैंने टारगेट रखा है तेरह सौ पच्चीस रुपए का, इसलिए इसमें मैं वेट करूंगा अभी, ठीक है। तेरह सौ पच्चीस का टारगेट है, मैं वेट करूंगा क्या ये तेरह सौ पच्चीस मिलता है या नहीं, क्या मुझे छः हज़ार सात हज़ार का प्रॉफिट आता है या नहीं आता, ये देखेंगे। पचपन सौ ऐसे हो चुका है तो कोई टेंशन नहीं है। मैं स्टॉप लॉस एकदम सटा लेता हूँ ऊपर की साइड में, ताकि एकदम कॉस्ट टू कॉस्ट कर देता हूँ, ताकि पाँच हज़ार का मेरा प्रॉफिट कहीं नहीं जाए, पाँच हज़ार का प्रॉफिट मेरे पास रहे आराम से। देखिए ब्रैकेट ऑर्डर है, इसे ही मेरे खुदरा खुदरा मिला है, तो ये मैंने सारे स्टॉप लॉस को उठा दिया, क्लियर, सारे स्टॉप लॉस उठा लिए मैंने। चलिए ये स्टॉप लॉस मैंने उठा लिया है अप साइड में, अब मुझे कोई रिस्क नहीं है, कोई डर नहीं है, कोई ख़त्म नहीं, सब खत्म हो गया, क्लियर हो गया मेरा, कोई कोई टेंशन वाली बात नहीं। तो दोस्तों आज भी जो है मैंने छप्पन सौ का प्रॉफिट ले लिया, यहाँ से कटेगा भी तो पाँच हज़ार का प्रॉफिट घर में आ जाएगा, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। तो ओवरऑल यही पोजीशन है आपके सामने है जो है। लास्ट पीएल का एक ट्रेड है तो इसका तेरह सौ पच्चीस का टारगेट है, तो आप लोग को पता चल ही जाएगा इसका टारगेट आया या नहीं आया। जो भी होगा देखिए जा रहा है शानदार, जो भी होगा आपको पता चल ही जाएगा। टारगेट आता है तो यहाँ प्रॉफिट टारगेट लगा हुआ है, टारगेट बुक हो जाएगा, कोई टेंशन नहीं है मुझे, है ना। तो चलिए आप लोग एंजॉय करिए। आप लोगों को भी मैंने टेलीग्राम पे दिया है सेकेंड टारगेट, आप वहाँ पे बुक कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए, ऑल पोजीशन छप्पन सौ के साथ। चलिए मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तो दोस्तों जैसा कि कहा था, अभी देख लीजिए बारह बज के दो मिनट आठ सेकेंड, आपको पता चल ही जाएगा। देखिए इसने ज़बरदस्त हाई लगाना स्टार्ट कर दिया है, तेरह सौ उन्नीस तक का हाई लग चुका है, उन्नीस पच्चीस का। तेरह सौ पच्चीस तक का टारगेट है मेरा, तेरह सौ पच्चीस या छब्बीस जो भी है, पच्चीस ही ज़्यादा मैं मान के चल रहा हूँ, थर्टी टू के आसपास, ट्वेंटी फाइव के आसपास ये है ना। तो इसको मैं मॉडिफाई करूँगा, तेरह सौ पच्चीस पंचानवे था, तेरह सौ पच्चीस कर दूंगा राउंड नंबर में, और यहाँ से जब ये आएगा तो प्रॉफिट बुक हो जाएगा, लॉक हो जाएगा, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। ये लीजिए, ये कर दिया मैंने मॉडिफाई सब, ठीक है, कुछ तो हो गया मॉडिफाई। ऑल पोजीशन देखिए बासठ सौ अड़सठ रुपये का चल रहा है, यानी तिरसठ सौ का प्रॉफिट हो गया है ना, बासठ सौ तिरानवे। तो आज भी अच्छा खासा प्रॉफिट में रहा मैं, बढ़िया मस्त हो गया, एंजॉय करिए दुर्गा पूजा। और तिरसठ सौ हो गया, लीजिए बहुत ही ज़बरदस्त चल रहा है। ये देखते हैं टारगेट इसका आता है या नहीं आता है, अभी आपको पता चल ही जाएगा। देखिए तेरह सौ बीस हो गया, तेरह सौ उन्नीस पचास, टोटल पैंसठ सौ, तिरसठ सौ अड़सठ, चलो तिरसठ सौ अट्ठाईस, चलो पैंसठ सौ मुझे लगता है प्रॉफिट मिल जाएगा, कोई टेंशन वाली बात नहीं होगी। अभी रिकॉर्डिंग पॉज करता हूँ। तो दोस्तों ये फाइनल टारगेट की तरफ जा रहा है, सारा टारगेट तेरह सौ इक्कीस वाला जो टारगेट था टेलीग्राम पर जो दिया था वो डन हो चुका है। समय बारह बज के बारह मिनट बाईस सेकेंड और प्रॉफिट चौंसठ सौ का हो चुका है मुझे, छः हज़ार चार सौ का। स्टॉप लॉस सब मैंने ट्रेल कर लिया, ऊपर उठा लिया है, उसके लिए कोई टेंशन वाली बात ही नहीं है। और भी स्टॉप लॉस ऊपर उठा सकता हूँ। देखिए ये जा रहा है, मुझे लग रहा है इस बार ये टारगेट डन कर देगा, तेरह सौ पच्चीस वाला टारगेट मुझे लगता है ये डन कर सकता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तेरह सौ पच्चीस का टारगेट, एक बार ये अगर नया हाई तेरह सौ बाईस तेईस को ब्रेक करे तो तेरह सौ पच्चीस ईजी वे में आपको दिखा सकता है। तो आज का ज़बरदस्त प्रॉफिट हो गया, आज का भी, कल भी ग्यारह बारह हज़ार समेट के गया, साढ़े ग्यारह हज़ार से ऊपर का था प्रॉफिट, और आज भी देखिए चौंसठ सौ हो चुके हैं। ब्रोकरेज कटेंगे पाँच सौ छः सौ का ब्रोकरेज कटेगा, छः हज़ार जेब में आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। तो चलिए अब यहाँ से मैं बंद करता हूँ, प्रॉफिट लॉक करता हूँ, सारा से क्लोज करता हूँ, और अब इंजॉय करिए अपना लाइफ करिए। तेरह सौ बाईस, देखिए तेरह सौ बाईस का हाई लग गया, मस्त मस्त चल रहा है दादा, कहीं टेंशन नहीं है। अपना इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जोन, यहाँ से एक रेजिस्टेंस है, इसको अगर ये ब्रेक कर देता है तो एक अच्छा और भी मूवमेंट मिलेगा, अपसाइड का 1325 का टारगेट बुक हो सकता है। चलिए देखते हैं क्या ये ब्रेक करता है या नहीं करता है, क्या कर रहा है इसका अभी पता चला। मुझे लगता है इसी बार ब्रेक कर देगा, जिस तरह का ये वॉल्यूम दिखा रहा है, जिस तरह का ये मूवमेंट दिखा रहा है, मुझे लगता है इस बार एक झटका मारेगा और ये बुक हो जाएगा। ये देखिए तेरह, ये देखिए आ गया ना, 1323 का हाई लगा, 2385 का हाई लगा है इसने, है ना, तेरह सौ तेईस पचासी का हाई लगा है। तो मुझे लगता है ये एक बार फिर से झटका लगाएगा तो बुक हो जाएगा। तेरह सौ तेईस पचासी का हाई लगा है, एक एक कैंडल और, आहा हा हा, तेरह सौ तेईस पचासी, चौंसठ सौ, चलिए चौंसठ सौ का भी प्रॉफिट ठीक है। तो मैं यहाँ से क्लोज करता हूँ सब, लगभग लगभग टारगेट डन ही हो गया है और ये सारे मैंने क्लोज कर दिए, अपना पोजीशन ख़त्म, ट्रेड भी ख़त्म, ऑल पोजीशन तिरसठ सौ इक्यानवे के साथ मैं बाहर हो रहा हूँ। करेंसी में 2515 का, पीएल में 1828, दूसरा यूपीएल में 1230, फिर से पीएल में 818 का प्रॉफिट। ये टोटल चार ट्रेड हुए, यही तिरसठ सौ इक्यानवे के साथ अब मैं सिस्टम बंद कर रहा हूँ। देखिए वो टारगेट लगभग यहाँ पे डन हो ही गया। तो चलिए मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद। दुर्गा पूजा आप लोगों को बहुत बहुत मुबारक हो, मनाइए। षष्ठी है ना? हाँ षष्ठी है। चलिए मिलता हूँ शाम में नेक्स्ट वीडियो में।